अल्राइट गाईज तो आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए बॉडी विल्लिंग की दुनिया से काफी सारी अपडेट्स लेकर आज होको हैं तो गाईज अगर मैं बात करूँ आज के अपनी फस्ट अपडेट के वारे में तो गाईज आज हमारी फस्ट अपडेट आ रही है इंडिया के सबसे बड़े फिटनेस यूटूबर जो की कमपीट कर रहे हैं मुंबई प्रोशो के अंदर तो इनका नाम है दोस्तो रोहित खत्री जो की कमपीट करेंगे अपने प्रोकार्ड के लिए तो सबसे पहले मैं इनके ट्रंक नमर का अपडेट दे दू तो गाईस रोहित खत्री का ट्रंक नमर है 402 एंड गाईस अगर मैं बात करू रोहित खत्री भाई के कॉमपीटीसन से लास्ट फिजीक अपडेट के बारे में तो यहाँ पर भी अगेन कंडीशनिंग में उसको सही लगती है बट साइज में पता नहीं क्यों मुझे थोड़ा सा लैक करते हुए नजर आते हैं रोहित खत्री बागी आज होगी दोस्तो क्लासिक फिजीक और ओपन बॉड़ी विलिंग की प्रिजर जिंग एंड कल होगी मैंस फिजीक की तो देखते हैं दोस्तो कि कल हमको रोहित खत्री कैसे नजर आते हैं काप्स लोडिंग के बाद में ऑन स्टेज इसके अलावा दोस्तों एक और यूटूब बॉडी विल्लर अविशे यादब का अपडेट लेकर मैं आपके पास आ चुका हूँ तो सबसे पहले तो दोस्तों मैंन का ट्रंक नंबर शेयर कर दू जो कि है 365 बाकी बात करने फिजीक अपडेट की तो अविशे के आदब ने अपना कोई भी फिजीक अपडेट है नी कि एक कोई भी अपना कम्प्लीट फिजीक अपडेट हमारे साथ में शेयर नहीं किया एंड इसके अलावा दोस्तों हम सभी लोग जानते हैं कि ये compete करेंगे men's physique class B category में जो कि पहले से ही बर्दान मलोतरा और sun physique जैसे जो हमारे काफी सारे जो मतलब dangerous dangerous bodybuilder ना उन सभी से बरी हुई है तो फिलाल तो दोस्तों इन दोनों ही athletes के होते हुए मुझे ऐसा लगता है कि इस बार अभीशेग जादब का gold medal जीतना बहुत ही जादा मुस्किल होगा बाकी आपको क्या लगता है दोस्तों कि sun physique, बर्दान मलोतरा और अभीशे की आदब मैं से कौन सा bodybuilder इस बार आएगा कौन सी place की उपर इसके बारे में दोस्तों आपके जो भी opinions हो आप लोग मेरे को comment box में comment करके जरूर बता है इसके अलावा दोस्तों सुनीत जादब की दरब से भी one day out यानि कि कल जो pro show होने वाला है 19 तारिक को उसको लेकर एक छोटा सा physique update निकल कर आया है तो सबसे पहले इस update के अंदर हम लोग देखेंगे कि इनके जो apps है ना उसमें एकदम crispy conditioning हमको नजर आ रही है इसके अलावा जो एक छोटा सा biceps का भी update हमको मिलता है उसमें भी जो इनके biceps की peak है ना वो काफी जादा अच्छी है और अगर shoulders भी हम लोग ध्यान से देखें तो t-shirt के उपर से इनके shoulders हमको काफी जादा round shape में नजर आ रहे हैं तो definitely दोस्तो इस सालाव को एक बहुत ही अच्छी फिजी के सास में नजर आने वाले सुनी जादव on stage Mumbai pro show बढ़ आप लोगों को भी क्या वाक्त है दोस्तों कि क्या इस साल सुनी जादव इस वाले Mumbai pro show को जीत कर जा पाएंगे Olympia इसके बारे में आपके जो भी opinions हो आप लोग मेरे को comment box में comment करके जरूर बता है इसके अलावा दोस्तों अपनी next update आ रहे है नेक जिला की तरप से और जैसा कि मैंने आप सभी को अपनी कल वाली वीडियो में इनकी प्रीजेजिंग का update दिखाया था और यह वाली वात बोली थी कि यह आज काफी easily अपना pro card win कर लेंगे तो दोस्तों यह compete कर रहे थे इविल स्प्रैग्यू कप के अंदर जिसमें कि इन्होंने अपना pro card जीत लिया है और अवी अपना pro card जीतने के बाद में compete करेंगे pro body willers के साथ में यानि की pro show में with samson doda and with michael kriso तो देखते हैं दोस्तों कि अवे नोंने अपना pro card जीती लिया है बट आज रात को होने वाले pro show के अंदर ये अपनी किस्तार है कि फिजीक लेकर आएंगे और क्या ये माइकल क्रीज हो और सेमसन 12 को वीट कर पाएंगे ये वाली चीज देखने में दोस्तों आज रात को काफी जादा मज़ा आएगा आज की चोटी सी वीडियो में तो इतना ही रखते हैं और ये वीडियो आपको बाकई में informative लगी हो तो इस वीडियो को जल्दी से लाइक करते हैं चैनल को भी subscribe कर लें साथ की साथ notification bell को भी all पर press कर रहें जिससे ही हमारी नई और informative वीडियो सबसे पहले आपसे भी तक पहुंच सके लाइक और शेयर थैंक्स पॉर वाचिंग